तो दोस्तों PhonePe में जो कि अपना bank account add करने के लिए सबसे पहले तो अपने PhonePe ऐप को है जो कि आपको ओपन कर लेना होगा। जैसे ही आप जो कि PhonePe ऐप को जो कि आप यहाँ पे ओपन करते हैं तो ध्यान रखिएगा यहाँ पर जो कि आपको उस मोबाइल नंबर से लॉगिन करना है जो bank account में आपका नंबर दिया हो, और उसी से ही है जो कि आपको यहाँ पर है जो कि लॉगिन करना होगा। जो भी मोबाइल नंबर हो आप उसी से यहाँ पर लॉगिन कर सकते हैं ईजिली। तो मैं यहाँ जो कि ओटीपी के ज़रिए यहाँ पर लॉगिन कर लेता हूँ अपने मोबाइल नंबर को डाल के। तो यहाँ पर देखिए ओटीपी अभी तक अपना आया नहीं है, तो हम वेट कर लेते हैं यहाँ पे ओटीपी का। देखिए ओटीपी आ चुका है और यहाँ पे ये लॉगिन हो चुका है PhonePe ऐप में। तो यहाँ पर ये जो भी परमिशन मांगता है आपको जो कि परमिशन को अलाउ कर देना होगा। यहाँ पर जो भी परमिशन मांगता है आपको सारी परमिशन है जो कि यहाँ पे अलाउ कर देनी होगी। अब जैसे आप परमिशन अलाउ कर देते हैं यहाँ पर देखेंगे तो आपको यहाँ पर एक प्रोफाइल का ऑप्शन मिल रहा होगा, यहाँ पर देख सकते हैं इस वाले कोने पे, तो इस पर आपको क्लिक करना होगा। इस पर आप जैसे ही क्लिक करते हैं यहाँ पर देखिए मेरा एक अकाउंट तो पहले से ही लिंक है और यहाँ पर एक ऑप्शन आपको मिल जाता है Add Bank account, इस पर है जो कि आपको क्लिक कर देना होगा। इस पर आप जैसे ही क्लिक करते हैं यहाँ से है जो कि आपको अपना बैंक सेलेक्ट कर लेना होगा, कौन सा बैंक है। यहाँ पर आप चाहो तो नाम लिख के भी सर्च कर सकते हो। यहाँ पर जैसे कि मैं यहाँ पे कैनरा लिख के सर्च कर ले रहा हूँ, आपका जो bank account हो आप वो लिख के सेलेक्ट कर लेंगे। और उसके बाद है जो कि देखिए यहाँ पर सिम सेलेक्ट करने को कह रहा है कि कौन सा नंबर है जो कि आपके बैंक में रजिस्टर्ड है। तो ध्यान रखिएगा जब इस प्रोसेस को आप स्टार्ट करते हैं तो आपके फ़ोन में है जो कि एक वैलिड रिचार्ज पैक होना चाहिए जिसमें कि एसएमएस वाले भी पैक हो, क्योंकि यहाँ से है जो कि आपके bank account में जो कि एक सिक्योर मैसेज है जो कि भेजा जाएगा वेरिफिकेशन के लिए। तो यहाँ पर देखिए हमारे मोबाइल में से जो कि वेरिफिकेशन के लिए जो कि भेजा जा रहा है मैसेज बैंक को। तो यहाँ पर देखिए वेरिफिकेशन चल रही है अभी। अब यहाँ पर देखिए रजिस्ट्रेशन के लिए मैसेज भी आ गया है, देख सकते हैं your registration successfully PhonePe account. और यहाँ पर है जो कि हमारे बैंक से भी है जो कि एक एसएमएस आ चुका है। तो देखिए एसएमएस आ गया है। अब यहाँ पर है जो कि ये यूपीआई आईडी है जो कि क्रिएट करने को कह रहा है। तो आप यहाँ पर है जो कि यूपीआई आईडी चाहो तो यहाँ पे एडिट भी कर सकते हो, या फिर आप चाहो तो कुछ भी यहाँ पर यूपीआई आईडी एक ऑटोमेटिक बनी हुई आई है, आप इसको भी यहाँ पे रख सकते हो। तो जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पर है जो कि मैंने अपनी यूपीआई आईडी बना लिया, सेव के बटन पे जो कि क्लिक कर देता हूँ। अब सब कुछ ठीक हो जाए, इसके बाद आपको जो कि यहाँ प्रोसीड का ऑप्शन दिख रहा है, प्रोसीड टू ऐड, इस वाले बटन पे जो कि आपको क्लिक कर देना होगा। देखिए केनरा बैंक है जो कि आपका यहाँ पर ऐड हो चुका है। आप चाहो तो यहाँ पे पिन भी रीसेट कर सकते हो, पर अब पिन हमें जो कि यूपीआई पिन है जो कि रीसेट नहीं करना है। अब यहाँ पे सिंपली आपको डन का ऑप्शन दिख रहा है, डन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। डन करते ही जो कि आपका bank account है जो कि आपके इसमें है जो कि ऐड हो चुका है PhonePe अकाउंट में। यहाँ पर देख सकते हैं पहले अपना है जो कि सिर्फ बड़ौदा बैंक ऐड था, अब यहाँ पर है जो कि अपना केनरा बैंक भी ऐड हो चुका है। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से है जो कि आप अपने bank account में अपना अनदर bank account add कर सकते हैं, या फिर न्यू ऐड करते हैं तो भी यही प्रोसेस रहता है आपका बैंक ऐड करने का। तो आशा करता हूँ आपको है जो कि वीडियो में पूरी जानकारी मिल गई होगी बैंक को ऐड करने से रिलेटेड। अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो कमेंट करके जरूर बताइए या फिर इंस्टाग्राम पे मैसेज करिए। आज की इस वीडियो में इतना ही था, मिलेंगे किसी और नए वीडियो में किसी और नए टॉपिक के साथ। जब तक ले जय हिंद, वंदे मातरम।